हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की 1050 के आसपास की क्लोजिंग फ्लैट बंद रहा आज दो रुपये के आसपास की कमजोरी के साथ। यहाँ पर अभी देखें तो पिछले तीन दिन की अगर बात करें, ये जो नीचे एक जो है सपोर्ट लेकर ऊपर गया था, उसके बाद एक लोअर हाई की सिचुएशन बनी हुई है कहीं ना कहीं, और नीचे में हल्की सी अगर देखें तो हायर लो की सिचुएशन भी बनी हुई है, लोअर हाई और हायर लो। अब ऐसा लग रहा है कि बाजार को किसी बात का वेट है। एक तो इसके जो है क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी है और आज एक न्यूज़ आई थी, वो अगर आपने नहीं देखी तो वो आप देख सकते हैं। तो अब ये अभी जो कि इलेक्शन भी चल रहा है तो इलेक्शन के रिजल्ट का असर भी इसके ऊपर पड़ सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है। फिलहाल जो है फाइव और नाइन डेज का मूविंग एवरेज पिछले तीन दिन उसी के ऊपर जाने की कोशिश हो रही है। अगर इसके ऊपर निकल जाता है फिर अच्छी तेज़ी आ सकती है, ग्यारह सौ तक तो कम से कम ये जा सकता है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। साथ साथ बुलिंजर बैंक का जो मिडल लाइन है वो भी एक हज़ार पचास के लेवल के आसपास ही है। तो अभी फिलहाल इसी वजह से यहाँ पर ये रजिस्ट्रेशन फेस कर रहा है और टेक्निकल चार्ट काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं। साथ साथ अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। अभी वॉल्यूम के अंदर कमी है पिछले दिनों के मुकाबले। यहाँ पर भी अगर आप देखें तो आज एक लाख और अस्सी हज़ार के आसपास की डिलीवरी उठी, कम वॉल्यूम रहा पिछले दिनों के मुकाबले अगर बात करें तो। वैसे तो ठीक ठाक ही है वॉल्यूम। यहाँ पर पंद्रह मिनट का चार्ट अगर हम देखें तो आज सवेरे ही एक अच्छा खासा हाई बनाया एक हज़ार छप्पन के आसपास, उसके बाद थोड़ा यहाँ पर कंसोलेशन रहा, उसके बाद नीचे आया। और अच्छी बात यहाँ पर यह दिख रही है कि ज़्यादा इसके अंदर गिरावट अभी तक नहीं आ रही है और क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी अच्छे आ सकते हैं। तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट अच्छे आते हैं तो भी अगर देखें तो इसके अंदर तेज़ी आ सकती है, लेकिन तब जो है एक लिमिटेड तेज़ी आ सकती है। लेकिन अगर कुछ पॉजिटिव, कुछ ऐसा मतलब कि अनुमान से बेहतर अगर आए, इसका रेवेन्यू या प्रॉफिट बढ़े या फिर कुछ कंपनी मतलब कि आगे फ्यूचर प्लान अगर अनाउंस करे तो और भी अच्छी तेज़ी की संभावना इसकी रह सकती है। और अगर कुछ ये रजिस्टेंस पार कर दे, जैसे कि हमने बात कर रहे हैं, तो ये और भी तेज़ी आ सकती है। खास करके अभी जो मुझे रजिस्टेंस दिख रहे हैं, बड़े रजिस्टेंस ग्यारह सौ तीस और उसके बाद जो इसने पिछली बार हाई बनाया था उससे थोड़ा सा नीचे का लेवल बारह सौ चालीस के आसपास का, तो ये दो लेवल पार होते हैं उसके बाद एक और भी तेज़ी अच्छी खासी आने की संभावना रह सकती है। पंद्रह सौ से सत्रह सौ तक भी जा सकता है अगर बात करें medium term to long term की। और लॉन्ग टर्म में तो अगर देखें तो उससे भी ऊपर जा सकता है फिलहाल, क्योंकि इसका फंडामेंटल जो है वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर दिख रहा है। पावर की कंपनी है और पावर की डिमांड तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में बढ़ ही सकती है, क्योंकि एसी, फ्रिज वो सब जो है घर घर में उसकी जो संख्या है मुझे ऐसा लग रहा है कि वो जो है अभी भी वो बढ़ रही है, मतलब कि बढ़ सकती है और आगे इस उसी के चलते पावर की डिमांड भी बढ़ सकती है। तो यहाँ पर अभी वीकली चार्ट के ऊपर जब हम इसको देखते हैं तो इसके अंदर भी यहाँ पर वही सिचुएशन बनी हुई है, फाइव वन नाइन वीक का मूविंग एवरेज उसके ऊपर लगातार टिकने की कोशिश कर रहा है। तो अभी दो हफ्ते जो है, दो दिन बाकी है इस हफ्ते के, तो अगर इसके ऊपर भी ये क्लोजिंग दे देता है वन फिफ्टी थ्री, एक हज़ार और तिरपन के आसपास तो भी अच्छा रह सकता है। यहाँ पर अभी देखिए, जैसे कि हमने बात की बोलिंजर बैंक की, इसकी मिडल लाइन ज़रा देखिए एक हज़ार और साठ के आसपास है। तो अगर इस लेवल को पार कर देता है तो जैसे कि हमने बात की यहाँ तक जा सकता है, जो कि ग्यारह सौ बीस का लेवल है इसकी ऊपरी लाइन, और सपोर्ट एरिया हज़ार रुपये के आसपास, क्योंकि इसकी निचली लाइन वहाँ पर अभी भी है। पिछली बार अभी देखिए तो यहाँ पर इसने जो है इसके नीचे गया था, फिर वापस से ऊपर आया था, तो ये जो मिडल, इसकी जो निचली लाइन होती है वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। बुलिंजर बैंक की बात करें, जिनको नहीं पता उनको बता दूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि हमने बात की स्ट्रेंथ के अंदर थोड़ी सी सही, लेकिन स्ट्रेंथ थोड़ी सी बड़ी है इसके अंदर, जैसे भले ही आज इसके अंदर करेक्शन रहा, लेकिन यहाँ पर आप देखें तो कल के मुकाबले ये जो बार है थोड़ा सा छोटा बना है।
अगर कुछ लेवल्स को पार कर देता है, खास करके 1120, 1130 को, तो एक अच्छा खासा इसके अंदर जो है, जैसे कि हमने बात की, एक बुलिश क्रॉसओवर हो सकता है। अभी क्वार्टर फोर के रिजल्ट अगले हफ्ते ही है, काफ़ी करीब है, तो अगर कुछ पॉजिटिव सरप्राइज न्यूज़ उसके अंदर आ जाती है तो एक अच्छी तेज़ी भी आ सकती है। उसके बाद कम से कम बारह सौ, साढ़े बारह सौ तक तो जा सकता है, ऐसा लग रहा है यहाँ पर। अगर ग्यारह सौ बीस, ग्यारह सौ तीस को क्रॉस कर दे अच्छे वॉल्यूम के साथ। यहाँ पर देखें आर एस आई तो फोर्टी एट के आसपास है, इसका न्यूट्रल कंडीशन में है। तीस के आसपास अब अगर ये आता है तो अब इसको ओवरसोल्ड कह सकते हैं, वहाँ से एक अच्छा बाउंस बैक आने की संभावना रह सकती है। अभी भी इसी वजह से इसके अंदर जो है सपोर्ट एरिया जो है वो कभी जो है करीब दिख रहा है। पिछली बार भी यहाँ पर आप देखें तीस के आसपास आर एस आई आया था, उसके बाद एक अच्छा खासा बाउंस बैक आया था इसके अंदर। तो अभी यहाँ पर एक हज़ार पचास का प्राइस है। सपोर्ट की अगर बात करें तो पहले तो एक हज़ार बीस, उसके बाद देखें तो हज़ार का लेवल, उसके बाद देखें तो नौ सौ अस्सी से लेकर नीचे में थोड़ा सा दूर के सपोर्ट की बात करें तो ये यहाँ पर दिख रहे हैं नौ सौ अस्सी, नौ सौ पचास, ये करीब के सपोर्ट दिख रहे हैं। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो तकरीबन पहला इसका जो रजिस्ट्रेशन एरिया है एक हज़ार और सत्तर का, उसके बाद देखें तो ग्यारह सौ का लेवल, ग्यारह सौ से ग्यारह सौ तीस की रेंज है। अगर ये लेवल पार होता है फिर बारह सौ चालीस के आसपास का एक जो है वो रजिस्ट्रेशन दिख रहा है। अगर सभी रजिस्ट्रेशन पार होता है फिर अच्छी तेज़ी आ सकती है। ये शॉर्ट टर्म की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं और नज़दीकी सपोर्ट और रजिस्टर की हम बात कर रहे हैं। कल के दिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये वापस से अगर बाजार का साथ रहा तो इस एटलीस्ट इस लेवल को पार करने की कोशिश कर सकता है, लेकिन अगर इस लेवल को पार कर देता है उसके बाद जो है एक हज़ार सत्तर तक जा सकता है। और नीचे की अगर बात करें तो तकरीबन एक हज़ार और पैंतीस से लेकर एक हज़ार पच्चीस का जो है वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। अगर नीचे आता है तब की बात है। तो ये कल की ट्रेडिंग रेंज रह सकती है, कहीं ना कहीं ऐसा यहाँ पर लग रहा है। तो आज के वीडियो में इतना ही, कल वापस से इसके ऊपर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे दूसरे वीडियोस भी आप चाहे तो देख सकते हैं। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.